हेलो जी, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का डाउटनट पर। मैक्सिमम बच्चे यही पूछते हैं, सर NEET हम 2023 की प्रिपरेशन कर रहे हैं और कौन सी ऐसी बुक्स हैं जो हमें पढ़नी चाहिए, कौन सी वो बुक्स हैं जिनसे हम पढ़कर अपने NEET के एग्जाम को क्लियर कर सकते हैं। तो आज का ये जो छोटा सा सेशन रहेगा, ज़्यादा बड़ा ये वीडियो नहीं रहेगा, सीधा स्पष्ट बात करने वाले हैं कि सर कौन कौन सी बुक्स हम लें जिससे हमारी प्रिपरेशन जो है अव्वल दर्जे की हो जाए। तो आइए हम आज वो बुक्स डिस्कस करने वाले हैं, बेस्ट बुक्स हम देखने वाले हैं जो हमारे चार चांद लगा देंगी या मैं बोलूंगा NEET एग्जाम क्लियर करने में बहुत ज्यादा मदद करेंगी। ठीक है, तो सबसे पहली चीज गुरु माता हमारी कौन? सर हमारी एनसीईआरटी, 11वीं, 11th और 12th class की ये हमारी एनसीईआरटी है। बेटा जब भी एनसीईआरटी पढ़ें तो हमेशा अपने साथ एक 10 रुपए का एक मार्कर होता है, वो जरूर रखा करें। जब भी किसी भी टीचर से आप पढ़ रहे हो, पढ़ने के बाद में एनसीईआरटी जरूर खोलो, खोलने के बाद में उस एनसीईआरटी को हाईलाइट जरूर किया करो जो भी टॉपिक आप पढ़ रहे हो, ताकि लास्ट टाइम पर जब आप अपनी एनसीईआरटी को पढ़ें तो वो जो हाईलाइटेड पोर्शन जो है वो जरूर आप देख कर जाएं। ठीक है, तो एनसीईआरटी सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, एनसीईआरटी की एक एक लाइन जो आपको पढ़नी है, जो हर कोई टीचर आपसे बोलता है और मैं भी आपसे बोल रहा हूं। ठीक है, तो ये तो हो गया थ्योरेटिकल पार्ट। बात आ रही है कि सर क्वेश्चंस कहां से करें, तो देखिए क्वेश्चंस करने के लिए आपके पास एक ऑप्शन है क्या, जैसे ये एक एनसीईआरटी फिंगर टिप्स नाम से एक बुक आती है, है ना, जिसमें ज्यादातर क्वेश्चंस जो होते हैं एनसीईआरटी बेस्ड होते हैं। कुछ कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो आउट ऑफ एनसीईआरटी होते हैं, मैं मानता हूं, लेकिन वो जो आउट ऑफ एनसीईआरटी क्वेश्चंस हैं उनको अगर आप करते हैं तो थोड़े बहुत आपके कंसेप्ट्स क्लियर होते हैं। तो मैं आपसे यही बोलूंगा कि एनसीईआरटी फिंगर टिप्स से ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन जरूर लगाएं। ठीक है, अब आप बोलेंगे, आपको एक मन में एक और प्रश्न आएगा, सर एक एनसीईआरटी फिंगर टिप्स ये है लाल रंग की है और एक हरे रंग की है, सर कौन सी लें? मेरे पास ऐसे भी प्रश्न आते हैं। तो देखिए ये जो लाल वाली जो ये वाली जो एनसीईआरटी फिंगर टिप्स है ये पुराना एडिशन है, जबकि ये वाली जो है ये न्यू एडिशन है, ये वाला हमारा नया एडिशन है। ठीक है, आप जाकर कोई भी ऑनलाइन साइट है जैसे अमेजॉन या फ्लिपकार्ट जो होती है वहां पर भी आप देख सकते हैं, और अगर नहीं परचेज कर सकते कोई प्रॉब्लम नहीं है, डाउटनट की ऐप पर आपको एनसीईआरटी फिंगर टिप्स के क्वेश्चंस मिल जाएंगे। ये जो नए एडिशन की जो एनसीईआरटी फिंगर टिप्स है इसके आपको क्वेश्चंस मिल जाएंगे। आप किसी भी चैप्टर को पढ़ने के बाद <clears throat> Doubtnut की ऐप ओपन करें, वहां पर एनसीईआरटी फिंगर टिप्स के आपको क्वेश्चंस मिल जाएंगे। ठीक है, तो क्वेश्चंस प्रैक्टिस के लिए ये हो गया। अब बात आ रही है सर, जैसे 2022 का जो एग्जाम हुआ था उसमें जो क्वेश्चंस जो आए थे बायो के थोड़े से लेंदी थे, है ना, और कुछ क्वेश्चंस ऐसे थे जो बहुत टिपिकल थे, लैंग्वेज बड़ी टफ थी। तो ऐसे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करने के लिए क्या ये एनसीईआरटी फिंगर टिप्स काफी होएगी? तो मैं ये बोलूंगा एनसीईआरटी फिंगर टिप्स जरूर करो, मना नहीं है, लेकिन उसके अलावा कुछ और भी आपके पास होना चाहिए। जैसे मैंने स्पेसिफिकली एक मॉड्यूल तैयार किया है बायो के लिए स्पेशली, और वो आपको डाउटनट की तरफ से मिलता है Neet की प्रिपरेशन के लिए, जीव विज्ञान का, जैसे कोशिका जीवन की इकाई और उसी प्रकार कोशिका चक्र और कोशिका विभाजन, ठीक है। तो ये वाले जो मॉड्यूल है ये स्पेसिफिकली हमने तैयार किए हैं NEET 2023 के रिस्पेक्ट में। अब इनमें बहुत ही अच्छे लेवल के आपको क्वेश्चंस मिलते हैं। सर ये मॉड्यूल कहां पर मिलेंगे? तो दोस्त ये वाले जो मॉड्यूल्स जो होंगे डाउटनट ने जो तैयार करे हैं, ये वाले मॉड्यूल्स जो होंगे ये आपको मिलेंगे हमारे आरंभ बैच में, जो 1 अगस्त 2022 से स्टार्ट हो चुका है, है ना। सो ये मॉड्यूल्स मिलेंगे आप सभी को, ठीक है दोस्त। तो जितने भी बच्चे हैं आरंभ बैच में जो अब तक जुड़ चुके हैं, आज शाम को अपने ऐप में देखिएगा, आपको ये मॉड्यूल्स मिलना भी स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। सो ये एक छोटी सी जानकारी मुझे आपको देनी थी। देखिए मैंने ज्यादा आपका टाइम भी वेस्ट नहीं किया, बस मैंने सीधा सीधा आपको बता दिया है कि दोस्त अगर आपने Neet क्लियर करना है, 2023 का एग्जाम क्लियर करना है, तो आप NEET 2023 के एग्जाम के लिए आपके पास बुक्स कौन कौन सी होनी चाहिए? एनसीईआरटी आपके पास होनी चाहिए, साथ साथ एनसीईआरटी फिंगर टिप्स भी होनी चाहिए, और ये वाला मॉड्यूल अगर आप कर लेंगे तो आपके सिलेक्शन के चांसेस डेफिनेटली बढ़ जाएंगे। अगर आपका कोई भी सवाल है मुझसे, किसी भी तरीके का अगर आपका कोई भी सवाल है, तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर उस सवाल को लिखिएगा, आपके पास जरूर उसका रिप्लाई आएगा। Thank you so much, धन्यवाद। पढ़ते रहिए और मुस्कुराते रहिए।